अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है? I hope कि आप सभी ठीक ठाक होंगे। Welcome back my YouTube family, welcome back my another vlog. तो मैंने कहा आज का व्लॉग वही सुबह सुबह का इस खूबसूरत मंज़र के साथ ही स्टार्ट कर देते हैं। और यहाँ अहमद बैठा हुआ अपनी वैन का वेट कर रहा है और अहमद की बस वैन आने वाली है। अहमद बिल्कुल रेडी बैठा हुआ है। और यहाँ जो है ना मैं इसको चिड़ियों को बस मैंने बाजरा डाला है, वो अपना खाना खाने में मसरूफ़ है। तो ये देखें सारी जो है ना ये अपना खाना खाने में मसरूफ़ है।
तो जी नाश्ते में कुछ समझ नहीं आया, मैंने आलू की सब्ज़ी बना ली और साथ साथ मैंने चाय भी थर्मोस में निकाल ली है, क्योंकि थर्मोस में बिल्कुल चाय फ्रेश रहती है बार बार किसी को गर्म नहीं करके।
ऊपर वाली भी और नीचे वाली भी। और साथ साथ मौसम बड़ा हसीन हो रहा है, खूबसूरत हो रहा है, बादलों बादलों का भी, क्योंकि बारी बारी सब उठते हैं तो बार बार मतलब चूल्हे पे इसको गर्म नहीं करनी पड़ती, थर्मोस में डाल दो बिल्कुल फ्रेश रहती है। और साथ साथ जो है ना यहाँ सब्ज़ी भी मेरी बिल्कुल रेडी हो गई है, कुकर में बनाई है तो जल्दी बन गई और टाइम भी बहुत कम लगा। तो नींद भी बहुत आ रही थी, उठ भी चुकी थी। उसके बाद मैंने चाय के साथ थोड़ी सी रोटी तल ली, साथ अपना मेट का भी वेट कर रही हूँ। तो जी नाश्ता वगैरह हम लोगों ने कर लिया है, नाश्ते से हम लोग फ्री हो चुके थे, डन हो गया था नाश्ता हमारा। और यहाँ बच्चे जंपिंग कर रहे थे और अहमद का आज मेरा बहुत मन कर रहा था शलवार कमीज़ पहनाने का, क्योंकि मैंने शब बारात का इसको शलवार कमीज़ मतलब इसका स्टिच करने के लिए दिया था, तो साइज़ यही था ना, तो ये मैंने दिया हुआ था काफ़ी टाइम से। तो जब उसका साइज़ ये आया ना टेलर के पास से, तो मेरा दिल चाहेगा मैं इसको पहना दूँ। और जो है ना ये दोनों साथ साथ जंपिंग कर रहे हैं, साथ मैंने कपड़े भी धोए थे, आज कपड़े भी मुझे तय करने हैं। तो कल के व्लॉग में मैंने आपको बताया था कि कप मशीन लगाई हुई थी और अब जो है ना ऐसा ऐसा करके कपड़े भी हमें तय करने। और साथ साथ देखिए मेरे कमरे की हालत क्या हो रही है, बिल्कुल बिगड़ा हुआ है, क्योंकि अहमद सो रहा था स्कूल से आके थोड़ी देर, और जो है ना आके फिर मैंने कमरा समेटा नहीं, मैंने बोला जब ये ईजी होके उठ जाएगा। और वॉशरूम का भी इसने गेट खोल दिया और साथ साथ इसने आके अपना पीटी ड्रेस भी यहीं उतार दिया।
Four hours later.
तो जी शाम का टाइम स्टार्ट हो गया, शामी कबाब रखे हुए थे, उसके मैंने बच्चों को बर्गर बना दिए। बच्चों को काफ़ी भूख लग रही थी। अगर आपके पास भी शामी कबाब हैं तो आप ऐसे बर्गर भी बना सकते हैं और बहुत जो है ना मज़े के बनते हैं। केचप मायोनीज़ डाल दें, चीज़ है तो चीज़ आपके बच्चे पसंद करते हैं तो चीज़ भी डाल दें। साथ काठियावाड़ी छोले हैं, साथ चाय है, साथ ये इसका मिक्सचर है जो हम लोग ऊपर से इसका मसाला डालते हैं। साथ ये मज़ेदार से काठियावाड़ी छोले जो कि बहुत पसंद है हमारी मतलब फैमिली में और बहुत शौक़ से हम लोग आए दिन बनाते हैं। और बहुत इजी रेसिपी भी है इसकी और बहुत झटपट भी है, लेकिन बहुत ही यार मज़ेदार बनते हैं। और साथ साथ जो है ना हमने नियाज़ भी दिलाई थी, तो ये गाजर के हलवे पे नियाज़ दिलाई थी। गाजर का हलवा भी बहुत ही मज़ेदार और लजीज बना था। तो अगर आप लोगों को किसी चीज़ की रेसिपी पूछनी है तो कमेंट में मुझे ज़रूर बताएं, मैं आप लोगों को पूरी रेसिपी की लिंक शेयर करूँगी। तो साथ साथ सारे यहाँ बैठे हुए हैं, चाय का टाइम भी हो रहा है।
तो यहाँ जी अहमद बैठ के जो है ना लूडो खेल रहा है और उसको जो है ना साथ साथ में खाना खिला रही हूँ। अहमद का रोटी सालन आ गया है। आलू कीमे का सालन भी था, उसको ये ज़्यादा शौक़ से पसंद था तो मैंने ये इसको दे दिया खिलाने के लिए और साथ साथ अहमद जो है ना लूडो भी खेल रहा है।
Oh my God! Wow!
तो जी रात का खाना आ गया है हमारे पास, कबाब हैं, शामी कबाब हैं, साथ हमने चटनी भी फ्राई की है और साथ जो है ना हमारे पास है आलू गोभी की सब्ज़ी, क्योंकि सब्ज़ी के साथ एक कबाब होने चाहिए तो ज़रा शौक़ से जेंट्स खा लेते हैं। तो रात का खाना हम लोग जल्दी जल्दी से खा लेते हैं, उसके बाद मिलेंगे थोड़ी देर के बाद। और शामी कबाब बहुत मज़े के बने और आलू गोभी की सब्ज़ी इस तरह करके भी बनती है। तो अहमद भी बैठ गया है खाने पे, तो ऊपर अहमद टेबल पे चढ़ रहा था, तो मैंने बोला अहमद ऊपर नहीं चढ़ो, आप नीचे बैठो, मैं आपको नीचे खिला रही हूँ। तो अहमद को मैंने एक कबाब दे दिया था अलग से, अहमद ने एक अपना कबाब फिनिश कर लिया था। और यहाँ जो है ना मैंने फोक दे दिया अहमद को कि इससे जो है ना अपना कबाब फिनिश करो, बस मुंह में नहीं लगाना इसको। और वैसे तो मैं बच्चों के लिए प्लास्टिक के जो फोक होते हैं ना वो लाती हूँ, वो सही भी रहते हैं।
A few moments later.
तो फाइनली रात का टाइम हो गया और ये मेरे एक सब्सक्राइबर ने मुझे गिफ्ट दिया है और मुझे बहुत पसंद आया और आपको भी दिखाऊँ, मैंने बोला आप लोगों से भी शेयर करूँ। ये बड़ी खूबसूरत सी एक डायरी है और साथ में एक पेन है और मतलब इसी कंपनी का ये पेन है और इसी कंपनी की ये डायरी है। तो मेरे एक प्यारे से सब्सक्राइबर ने दिया है, thank you so much आपको इतना प्यारा गिफ्ट देने के लिए। तो मैंने बोला आप लोगों से भी जब तक शेयर नहीं करूँगी जब तक मुझे भी ख़ुद मज़ा नहीं आएगा। और पेन भी बहुत अच्छा है, टॉय स्टेशन का पेन है और टॉय स्टेशन की डायरी पूरा पैक बना हुआ है। और यहाँ जो है ना अहमद को आ रही है नींद, अहमद सोने के लिए रो रहा है। तो आज का व्लॉग यहीं एंड करते हैं, मिलते हैं कल के एक नए व्लॉग में। अपना बहुत सारा ख्याल रखें और मेरे चैनल को ज़रूर लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। अपनी दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।